मायावती ने कहा, यदि आप चाहते हैं कि संविधान में दलितों को दिया गया अधिकार मिले तो बसपा को वोट दें। दोस्तों, अगर आप चाहते मायावती देश की प्रधानमंत्री बने तो इस वीडियो को लाइक करें और वीडियो पूरा देखें। मायावती ने कहा, बसपा के प्रत्याशी को वोट न डाल दें, तब तक उपवास रखें। उन्होंने कहा, भाजपा और इसके नेता कितना भी चौकीदार होने का नाटक कर लें, इस बार उन्हें सत्ता से जाना ही होगा। जयपुर, उत्तर प्रदेश की पूर्व मुख्यमंत्री मायावती ने राजस्थान के अलवर और भरतपुर में लोकसभा चुनाव के लिए प्रचार किया। उन्होंने लोगों से कहा कि वोटिंग के दिन जब तक बसपा को वोट नहीं डाल दें, तब तक उपवास रखें। उनके कहने का मतलब था कि बसपा के उम्मीदवार को वोट डालने के बाद ही अन्न ग्रहण करें। भरतपुर में मायावती ने कहा कि यदि आप चाहते हैं कि संविधान में दलितों को दिया गया अधिकार दलित समुदाय को मिले, तो इसके लिए प्रदेश और केंद्र में बसपा को लाना होगा। भाजपा और कांग्रेस पर टिप्पणी करते हुए बसपा प्रमुख ने कहा कि देश की अर्थव्यवस्था पर बुरा असर पड़ रहा है। रक्षा क्षेत्र भी इस सरकार में भ्रष्टाचार से अछूता नहीं रहा। आए दिन देश में हो रहे आतंकी हमलों में सेना और पैरामिलिट्री फोर्सेज के जवान शहीद हो रहे हैं और भाजपा अण कंपनी जवानों की शहादत को चुनाव में भुनाने में लगी है। मायावती ने कांग्रेस और भाजपा को चाचा भतीजे की पार्टी बताया। उन्होंने कहा कि भाजपा और इसके नेता कितना भी चौकीदार होने का नाटक कर लें, उन्हें इस बार सत्ता से जाना ही होगा। सपा ने बलिया लोकसभा सीट पर खत्म किया सस्पेंस, इन्हें बनाया प्रत्याशी बलिया। लंबे इंतजार के बाद आखिरकार बलिया लोकसभा सीट पर समाजवादी पार्टी ने सस्पेंस खत्म करते हुए रविवार को प्रत्याशी के नाम का ऐलान कर दिया। समाजवादी पार्टी ने इस सीट पर ब्राह्मण कार्ड खेला है और सनातन पांडेय को प्रत्याशी बनाया है। सनातन पांडेय रसड़ा विधानसभा से सपा के टिकट पर पहले भी चुनाव लड़ चुके हैं। इस सीट से नीरज शेखर के प्रत्याशी बनाने की चर्चा थी, मगर पार्टी ने सनातन पांडेय पर भरोसा जताया। हालांकि बलिया लोकसभा से कभी भी ब्राह्मण को जीत नहीं मिली है। पूर्व पीएम स्व चंद्रशेखर के खिलाफ भारतीय जनता पार्टी ने उन्नीस सौ अट्ठानवे में और उन्नीस सौ निन्यानवे में रामकृष्ण मिश्र को प्रत्याशी बनाकर जोरदार टक्कर दी थी, लेकिन चंद्रशेखर के सामने रामकृष्ण मिश्र को हार का सामना करना पड़ा था। अब की बार सपा बसपा गठबंधन ने ब्राह्मण प्रत्याशी उतारकर बलिया सीट पर लड़ाई रोमांचक बना दिया है। बलिया लोकसभा सीट पर 19 मई को मतदान होना है। इस सीट पर भाजपा ने वीरेंद्र सिंह मस्त को प्रत्याशी बनाया है। तो दोस्तों, क्या आपके अनुसार सच में मायावती जी को देश का अगला प्रधानमंत्री होना चाहिए? मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए।